तो गाइस let's start. ठीक है, हमने प्रीवियस लेक्चर में ये देख लिया था कि इकोनॉमी क्या होती है, इकोनॉमिक्स क्या होता है। अब ये टर्म तो हमारे लिए बहुत इजी हो गए हैं, है ना। इकोनॉमी पूरे इंडिया की इकोनॉमी के बारे में बात होती है। इकोनॉमिक्स इकोनॉमिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जो हमें प्रोडक्शन, डिस्ट्रीब्यूशन और कंजम्पशन से रिलेटेड कंसर्न्ड है। ठीक है, which is concerned with production, distribution and क्या बोलोगे आप, एक्सचेंज। ठीक है, या फिर आप कंजम्पशन बोल दो, व्हाटएवर। ठीक है, ओके। अच्छा, मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कंजम्पशन और एक्सचेंज एक ही है। ठीक है, तो उस चीज़ में में आपको कंफ्यूज नहीं होना है। ओके, इकोनॉमिक्स क्या है? एक सोशल साइंस है। इकोनॉमिक्स क्या है गाइस? Social science. कैसे पता चला था? Now we got, मतलब अब तो हमें पूरी तरह अब हम लोग सेटिस्फाइड हो गए हैं कि इकोनॉमिक्स क्या है, सोशल साइंस है। ये देखो लास्ट लेक्चर देखो ज़रा फटाफट से। साइंस के दो टाइप थे, एक था नेचुरल साइंस, एक था सोशल साइंस। ठीक है, नेचुरल साइंस क्या होता है? ऐसा साइंस जो यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल है, ऐसा साइंस जो एग्जैक्ट साइंस है, ऐसा साइंस जो सबके लिए सेम है, ऐसा साइंस जो लैबोरेटरी में टेस्ट हो सकता है, ऐसा साइंस जिसपे एक्सपेरिमेंट्स वगैरह कर सकते हो, वो सारी चीज़ें हो गई आपकी कौन सी science? Natural science. Social science क्या होता है? जिसको आप टेस्ट नहीं कर सकते हो लैबोरेटरी में। अरे बाबा, ह्यूमन के बिहेवियर को क्या टेस्ट करोगे, अभी कुछ और है, कल कुछ और है, जस्ट एक सेकेंड बाद कुछ और है, यस और नो। फिर उसके बाद में आ, फिर क्या बोलोगे आप, एम्पिरिकली टेस्टेड नहीं कर सकते, मतलब उस पर एक्सपेरिमेंट्स नहीं, एम्पिरिकली मतलब एक्सपेरिमेंट, तो नाम से ही ध्यान आ जाना चाहिए कि उस पर एक्सपेरिमेंट नहीं हो सकते। ठीक है, लैबोरेटरी पे टेस्ट नहीं कर सकते। और हाँ यार, ये यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल था तो ये यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल नहीं है। इसको एग्जैक्ट साइंस बोलते थे तो हम इसे इनएग्जैक्ट बोलेंगे, हम इसे बिहेवियरल साइंस बोलेंगे। डन। तो गाइस now we convinced कि भाई इकोनॉमिक्स क्या है, एक सोशल साइंस है। अब अब बात आती थी कि भाई ये जो इकोनॉमिक्स है, it is derived from your Greek word oikonomia. It is derived from your Greek word oikonomia, जिसका मतलब होता है हाउस होल्ड मैनेजमेंट करना रिसोर्सेज का। मतलब अपने इंडिया के अंदर, अपने इंडिया के अंदर सारे रिसोर्सेज का बेहतरीन तरह से यूटिलाइजेशन करना ताकि हम मैक्सिमम सेटिस्फाइड हो। Done everyone, okay. फिर ये जो इकोनॉमिक्स है ना आपका, वही चीज़ है, देखो यहाँ पे, यहाँ पे लिखा है house hold management of resources. ठीक है, house hold management of resources मतलब क्या होता है? इंडिया के अंदर, अपना घर नहीं, इंडिया के अंदर सारे रिसोर्सेज का प्रॉपरली मैनेजमेंट करना। डन। अच्छा, फिर जिस तरह से यहाँ पे इकोनॉमी के तीन टाइप थे, यहाँ पे इकोनॉमिक्स से अगर आप टाइप्स की बात करोगे तो आपके पास दो टाइप्स है। मैडम कौन कौन से? एक होता है आपका छोटा वाला इकोनॉमिक्स और एक होता है आपका बड़ा इकोनॉमिक्स। अब थोड़ा ना लॉजिक सीखो, सोचो। लॉजिक ये है कि ये इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हो इकोनॉमी को अंडरस्टैंड करने के लिए। इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट है ये, इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हो आप इकोनॉमी को, इंडिया की इकोनॉमी को, अमेरिका की इकोनॉमी, चाइना की इकोनॉमी या कोई भी देश की इकोनॉमी को आप समझने के लिए, यस और नो। बट मुझे बताओ, एकदम से कितना बड़ा है वो, इंडिया का इकोनॉमी बोला तो कितना बड़ा है, एकदम से सारी चीजें समझ में आ जाएगी क्या? नहीं आएगी। तो क्या करेंगे हम? ऑब्वियसली टुकड़े टुकड़े करके पढ़ेंगे, है ना। कोई भी चीज अगर कोई भी चैप्टर टफ लगता है या कोई भी इतनी बड़ी बुक होती है, ठीक है, कोई भी बड़ी बुक ले लो आप, यहाँ पे इतनी मोटी बुक आप थोड़ी ना पढ़ पाओगे, तो आप क्या करोगे, टुकड़े टुकड़े कर करके पढ़ोगे उसके, यस और नो। तो उसी तरह से हमने इकोनॉमिक्स से भी ना टुकड़े टुकड़े किए हैं। मतलब एक इकोनॉमिक्स है जो छोटे छोटे लेवल पे, एक, एक इकोनॉमिक्स है आपका जो इंडिविजुअल लेवल की स्टडी करता है, और एक इकोनॉमिक्स है जो पूरे इकोनॉमी लेवल की, एक ब्रॉड लेवल की, पूरे कंट्री लेवल की स्टडी करता है। ऐसा इकोनॉमिक्स जो इंडिविजुअल लेवल की स्टडी करता है उसे हम लोग बोलेंगे माइक्रो इकोनॉमिक्स, छोटा इकोनॉमिक्स। मैम मतलब जैसे यहाँ पे देखो पूरे इंडिया के बारे में स्टडी तो करना ही है भाई, है ना। तो अगर, अगर मैं एक इंडिविजुअल हाउस होल्ड की अगर हम यहाँ पे स्टडी करें, individual house hold, individual house hold, ठीक है, यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, माइक्रो इकोनॉमिक्स में इंडिविजुअल हाउस होल्ड की स्टडी करेंगे, एक पर्टिकुलर घर के बारे में, ठीक है, पर्टिकुलर फर्म के बारे में, एक पर्टिकुलर फर्म के बारे में स्टडी करेंगे, ठीक है। उसके बाद में किस चीज़ की, आप एक पर्टिकुलर इंडस्ट्री के बारे में स्टडी कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद में पर्टिकुलर स्टेट के बारे में यहाँ पे आप स्टडी कर सकते हो, पर्टिकुलर स्टेट, कोई भी स्टेट के बारे में, यहाँ पे इंडस्ट्री लिखा है मैंने, आप यहाँ पे पर्टिकुलर स्टेट हो गया, उसके बाद में इंडिया के बारे में स्टडी कर सकते हो। मैम एक मिनट, अभी तो आपने बोला था कि इंडिया की स्टडी करना मतलब मैक्रो लेवल की, बड़ा लेवल की स्टडी करना, तो पूरी इंडिया हो गया ना मैम, अग्रीड। लेकिन अगर एक तरफ पूरी इंडिया की इकोनॉमी की स्टडी कर रहे हो, दूसरी तरफ है वर्ल्ड की इकोनॉमी, तो ये जो वर्ल्ड की इकोनॉमी है ये हो जाएगा आपका मैक्रो इकोनॉमिक्स, और जो इंडिया की इकोनॉमिक्स होगा उस पूरे वर्ल्ड में से माइक्रो हो जाएगा। समझ में आया? ठीक है, अगर एक तरफ तुम पूरे स्टेट की स्टडी कर रहे हो, ठीक है, एक पर्टिकुलर स्टेट, जैसे कि मान लो यहाँ पे आप महाराष्ट्र स्टेट की स्टडी कर रहे हो, एक तरफ महाराष्ट्र पूरे और दूसरी तरफ अगर पूरा इंडिया है, पूरा इंडिया और सिर्फ महाराष्ट्र स्टेट, तो मुझे बताओ इंडिया की स्टडी करना कौन सा स्टडी होगा? गाइस फटाफट से, इंडिया की स्टडी करना कौन सा स्टडी होगा? इंडिया की स्टडी, पूरे इंडिया की स्टडी मैक्रो लेवल, और सिर्फ और सिर्फ उसमें से महाराष्ट्र स्टेट की स्टडी करना कौन सा स्टडी हो जाएगा? माइक्रो इकोनॉमिक्स। तो ओके, वेरी गुड। तो मतलब आपको ये कंसेप्ट समझ में आ गया कि ऐसे रट्टा नहीं मारना। देखो एक तरफ इंडिया आपका माइक्रो में आया और दूसरी तरफ यहाँ पे आपका मैक्रो में आ गया।
समझ रहे हो? ओके। फिर यहाँ पे आप एक पर्टिकुलर फर्म की स्टडी करते हो, अग्रीड, लेकिन अगर मैं आपको बोलूँ कि पूरी इंडस्ट्री की बात करना है, पूरी इंडस्ट्री की बात कर रहे हो आप, तो पूरे इंडस्ट्री में से, पूरे पेट्रोलियम इंडस्ट्री में से हमने सिर्फ और सिर्फ इंडियन ऑयल, इंडियन ऑयल की स्टडी किया। पूरे पेट्रोलियम इंडस्ट्री में से हमने इंडियन ऑयल की स्टडी किया, तो ये पेट्रोलियम इंडस्ट्री मैक्रो, ये इंडियन ऑयल क्या हो जाएगा आपका माइक्रो हुआ। समझ में आया एवरी वन ऑफ यू? पूरे टेलीकॉम इंडस्ट्री, अब इंडस्ट्री का एग्जांपल ले रही हूँ मैं यहीं, यहीं पे, पूरे टेलीकॉम इंडस्ट्री में मैं सिर्फ और सिर्फ एयरटेल कंपनी की स्टडी कर रही हूँ, तो टेलीकॉम इंडस्ट्री क्या हो जाएगा डियर? मैक्रो लेवल हो जाएगा, और आपका एयरटेल क्या हो जाएगा? माइक्रो लेवल हो जाएगा। सिर्फ और सिर्फ आप एयरटेल कंपनी में, एयरटेल कंपनी में, एयरटेल कंपनी में जो मोबाइल, अ, जो इंटरनेट, इंटरनेट डिवीजन है, इंटरनेट डिवीजन, उसी की स्टडी कर रहे हो, तो ये जो इंटरनेट डिवीजन की स्टडी करना है ना, ये माइक्रो लेवल हो जाएगा, और ये जो हो जाएगा मैक्रो लेवल हो जाएगा। समझ में आ रहा है every one of you? Concept समझा तो ऐसे रट्टा नहीं मारना कि भाई इंडिया की इकोनॉमी है हमेशा मैक्रो लेवल है, ऐसा नहीं। उस इंडिया की इकोनॉमी के साथ आप किस चीज़ों को कंपेयर कर रहे हो, that will be important. Done every one. Micro economics क्या हो गया? छोटा इकोनॉमिक्स, जहाँ पे आप हम लोग एक इंडिविजुअल लेवल की स्टडी करते हैं। समझ में आया? ओके। और मैक्रो इकोनॉमिक्स क्या हो गया? बड़ा लेवल, बड़ा लेवल की इकोनॉमिक्स, ठीक है, ठीक है, डन एवरीवन। ओके ओके, तो गाइस लेट्स मूव अहेड। तो गाइस इकोनॉमिक्स क्या होता है? Economics is the study of economic aspect of human behaviour. यहाँ पे अभी तक तो हमने पढ़ा कि इकोनॉमिक्स क्या है, ह्यूमन बिहेवियर की स्टडी करना है। इकोनॉमिक्स भाई सोशल साइंस है, सोशल साइंस बोला तो ह्यूमन बिहेवियर की स्टडी करना है, यहाँ तक पढ़ा था हमने। बट क्या ह्यूमन के हर एक एस्पेक्ट की स्टडी करना, क्या ह्यूमन के हर एक एस्पेक्ट की स्टडी करना? ना। ह्यूमन के कौन से एस्पेक्ट की स्टडी करना, मतलब जब ये ह्यूमन एक गुड्स का प्रोड्यूसर है, जब ये ह्यूमन सेलर है, जब ये ह्यूमन डिस्ट्रीब्यूटर है, होलसेलर है, ठीक है, या फिर आप बोलो एम्प्लॉय है, कहीं पे वो काम कर रहा है, जब ये, एक मिनट ना, मैंने शॉर्टकट लिखा है, अभी आप नहीं समझ पाओगे ये चीज़, एम्प्लॉय, हाँ ये लास्ट वाला डबल ई ना मैंने शॉर्टकट लिखा था, एम्प्लॉयर, बिकॉज पूरा सेम है, सिर्फ ये लास्ट वाला पार्ट डिफरेंट है, तो ई और आर लिखती हूँ मैं हमेशा एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर को। बट आपके लिए जब ये इंडिविजुअल एक एम्प्लॉय है, जब इंडिविजुअल एक एम्प्लॉयर है, दूसरों को काम पे रखता है, पैसे जाते हैं हाथ से, एम्प्लॉय है, कहीं काम कर रहा है, पैसे आ रहे हैं, प्रोड्यूसर है, गुड्स को प्रोड्यूस कर रहा है, वो गुड्स को बेच रहा है और पैसे कमा रहा है, सेलर है, ठीक है, सेलर है, वो रेडीमेड गुड लाता है और वो बेचता है और पैसे कमाता है।
उसके बाद में जब वो मैन्युफैक्चरर है, ठीक है, या फिर एम्प्लॉयर है, एम्प्लॉय है, मतलब इन शॉर्ट आप ये समझ लो कि ह्यूमंस के, ह्यूमंस के ये सारी जो भी पार्ट है जहाँ से पैसा मिलता है, पैसा पैसा, economic aspect of human behaviour की ही स्टडी करते हैं हम इकोनॉमिक्स में। सारे एस्पेक्ट नहीं, सारे एस्पेक्ट नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इकोनॉमिक एस्पेक्ट। तो अब मेरे साथ साथ डेफिनेशन बोलोगे जो आपको एग्जाम में लिखनी है कि economics is the study of economic aspect of human behaviour. It deals with, ठीक है, फर्स्ट पॉइंट समझा एवरीवन, पहले बता दो, economics is the study of economic aspect of human behaviour, ये समझा एवरी वन ऑफ यू, ये समझा, yes done everyone. Economic is the study of economic aspect of human behaviour का सिंपल है, इतना क्या है, ठीक है, बहुत सिंपल सा पार्ट था। ओके डन। इकोनॉमिक्स, अब इकोनॉमिक्स इट डील्स विथ, देखो आपको वापस से बता रही हूँ, सारी चीज़ें Lectures में मैं आपको लर्न करवा के लेने वाली हूँ। मेरे Lectures को आप उसी तरह से समझोगे कि भाई अब ये मैम समझा भी दिया, अब ये मैम रट्टा भी मरवाने वाली है, ठीक है। तो पूरा यहाँ आ रहे हो, मेरे साथ समझोगे, लर्न करोगे, वापस अगले दिन आके अपन सारी चीज़ें रिवाइज करेंगे, बस इसी तरह से पूरा इकोनॉमिक्स चलता रहेगा, ठीक है। ओके, चिंता मत करो कि कौन से चार्ट नोट्स कैसे बनाने हैं, सारी मैम आपकी मैम सारी चीज़ें बताने वाली है, ठीक है। तो बस वो वो चीज़ें फॉलो करना है। अभी तो जो शुरुआत है, एक चैप्टर भी कंप्लीट नहीं हुआ है, ठीक है। एक बार एक चैप्टर हो जाएगा ना, you will get an idea. Okay, आखिरी के 10 मिनट 15 मिनट में पूरा चैप्टर 1 रिविजन, आखिरी फिर चैप्टर 2, आखिरी के 10 मिनट में पूरा पढ़ाने के बाद में पूरा चैप्टर 1 चैप्टर 2 रिविजन, ये टेक्निक रहती है। उसके तुरंत बाद टेस्ट होता है, वो टेस्ट पेपर को डिस्कस किया जाता है Lectures में, Lectures में प्रॉपर Lectures में मैं वो टेस्ट पेपर आपका डिस्कस करती हूँ। मैं आपके जो आप लोग मुझे सॉल्यूशन भेजते हो ना, वो जो सॉल्यूशन है मैं आपको चेक करती हूँ और चालू लेक्चर में आपके मिस्टेक्स वगैरह बताती हूँ। तो सारी चीज़ें अपन डिटेल में करता है, ठीक है। Take it as your personal class, कोई ऑनलाइन क्लासेस नहीं है, वो आप खुद ब खुद समझ जाओगे, या फिर आप आपके ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट से बात कर लो, ठीक है। जिस ग्रुप में आप हो वहाँ पे ट्वेल्थ स्टूडेंट भी है, ठीक है। ओके चलो, now economics it deals with how human beings satisfy their unlimited wants with limited resources. मतलब, uh, फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल, ठीक है चलो आ जाओ यहाँ पे। फॉर एग्जाम्पल मान लो, मान लो हमारे पास में ना हम्म, ये हमारी अदिति है, ठीक है, जस्ट एग्जाम्स ख़त्म हुई, वो जाती है अपने डैडी के पास में, डैडी एग्जाम्स ख़त्म हो गई, हाँ ठीक है, अ, अरे पापा ऐसे क्या कर रहे हो, मैंने साल भर पढ़ाई की है, कुछ तो बनता है ना मेरा, मतलब अभी रिजल्ट्स नहीं आए तो क्या, ठीक है। डैडी, उसके डैडी बोल रहे बेटा एग्ज़ाम किधर हुई तुम लोगों की, आपको तो प्रमोट कर दिया गया, इस बार आपको तो प्रमोट कर दिया गया। अरे डैडी आपकी बात ठीक है, एग्ज़ाम नहीं हुई, बट वो जो साल भर जो मेहनत की है ना उसके हिसाब से ही जो परसेंटेज आया ना रिपोर्ट कार्ड पे, वो जो परसेंटेज दिख रहा है ना वो मेरी मेहनत का ही है। साल भर, साल भर टीचर ने ऑनलाइन क्लासेस करने लगाई है, साल भर उनको होमवर्क दिया है, साल भर उनको असाइनमेंट दिया है, साल भर उनको वापस उन्होंने टेस्ट ली है ऑनलाइन हमारी। ओके, उसे पापा डैडी बोलते हैं ठीक है ठीक है, बच्चे ने मेहनत की है, ये मुझे भी पता है, दिख रहा था मुझे तो ओके। तो अदिति बोलती है कि डैडी आप मुझे, आपने प्रॉमिस किया था कि आप मुझे मोबाइल फ़ोन देना, दिलाने वाले हो, आप मुझे मोबाइल फ़ोन दिलाने वाले हो। उसे डैडी बोलते हैं हाँ बेटा किया तो था, बट वो तो तब किया था ना जब आपका 95% आएगा, लेकिन इस बार तो एग्ज़ाम ही नहीं हुई है। बट डैडी मेरी क्या गलती है? फिर मम्मा भी उसके पीछे से सपोर्ट करती है, ऑब्वियसली सही तो बोल रही है बच्ची, अभी उसका ऑनलाइन क्लासेस है, अभी तक तो उसने मेरे मोबाइल पे एडजस्ट किया, भाई के मोबाइल पे एडजस्ट किया, भाई अब तो बनता है, अब तो बनता है। तो उसके डैडी बोलते हैं ठीक है एक काम कर बेटा मैं दिला दूंगा, अभी के ये 2000 रुपये ले लो। वो बोलती है डैडी आपको पता है मुझे मोबाइल फ़ोन चाहिए, पहली बात ये 2000 में तो मोबाइल फ़ोन नहीं आने वाला, और मुझे मेरे फ्रेंड के साथ में पार्टी करने के लिए जाना है, और आप मुझे सिर्फ और सिर्फ 2000 दे रहे हो। मतलब मैंने कितनी सारी चीज़ें सोची थी कि ये साल ख़त्म होगा, ठीक है, ड्यू लॉकडाउन आ गया, अब इसमें हमारी क्या गलती है, मुझे शॉपिंग करनी थी, ठीक है, मुझे मोबाइल फ़ोन चाहिए था, मुझे ऑब्वियसली एक डेटा प्लान चाहिए था। I would have request you कि डैडी अब आप घर में वाईफाई वगैरह भी लगा लो, वाईफाई वगैरह भी लगा लो, ठीक है। डैडी फ्रेंड्स के साथ थोड़ा ना पार्टी करने जाना था, हमेशा वो लोग आते हैं बर्थडे में गिफ्ट देते हैं, इस बार मेरी भी प्लानिंग थी बर्थडे में गिफ्ट्स वगैरह देने की। उसके डैडी बोलते हैं कि भाई इतनी सारी डिमांड है। अच्छा डैडी बोलते ठीक है बेटा अभी ये ले लो, मैं आपको देता हूँ बाद में। और तो अदिति ना समझ गई कि भाई यहाँ पे कुछ होने वाला नहीं है। अदिति जाती है अपनी मम्मा के पास, माँ देखना यार मतलब एग्ज़ाम खत्म हुई है, मेरे को पता अगर शॉपिंग भी करूँ ना तो यहीं पे हज़ार पंद्रह सौ रुपये तो ये भी ख़त्म हो जाएंगे, मोबाइल फ़ोन तो अभी सवाल ही नहीं उठता, वाईफाई मोबाइल फ़ोन नहीं तो वाईफाई का सवाल नहीं उठता। अरे यार मम्मा एटलीस्ट पार्टी और बर्थडे गिफ्ट तो देने दे, हमेशा क्या मैं ही लेती रहूँ, मुझे भी तो देना होता है। तो she said okay एक काम करती हूँ, मेरे पास सिर्फ पाँच सौ रुपये और है। कितने रुपए और है? मम्मा क्या बोली, मेरे पास मैं सिर्फ बेटा तेरे को पाँच सौ रुपये दे सकती हूँ, because इतने ही मेरे पास एक्स्ट्रा बजट में बचने वाले हैं किराना में। इस बार जन्माष्टमी है, ये फेस्टिवल है, गणेश चतुर्थी है, ये है वो है, तो मैं इतने ही आपको इस बार दे सकती हूँ।
तो अदिति ने बोला ठीक है इतना तो दे दो, ओके। फिर अदिति जाती है उसके बड़े भाई के पास, भैया यार देखना, देखते से राखी का तो, अ, तूने मेरे को हज़ार रुपये दे के छोड़ दिया, ठीक है, अभी यार देखना मेरे को मेरे फ्रेंड्स के साथ पार्टी जाना है, तुम जाते हो ना यार भैया पार्टी वार्टी करने के लिए। तो भाई बोलता है ठीक है यार, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। इधर से पाँच सौ रुपये और जुगाड़ हो गए, टोटल आ गए हैं अदिति के पास में तीन हज़ार रुपये, ठीक है। सब जगह से उसने जुगाड़ कर लिए हैं और टोटल आ गए हैं अदिति के पास में तीन हज़ार रुपये। अब अदिति बोलती है, अदिति ऐसे प्लान कर रही है इस तीन हज़ार रुपये का क्या किया जाए। मोबाइल फ़ोन तो सवाल ही नहीं उठता यार मोबाइल फ़ोन लेने का, है ना, मोबाइल फ़ोन तो लेने का सवाल ही नहीं उठता है। एक सेकेंड, फिर क्या किया जाए, मोबाइल फ़ोन नहीं ले सकते हैं तो, मोबाइल फ़ोन नहीं ले सकते हैं तो फिर क्या किया जाए, वाईफाई भी सवाल नहीं उठता, शॉपिंग कर सकते हैं, बर्थडे गिफ्ट, अ, आई थिंक मैं सेवन हंड्रेड और five hundred to seven hundred में कर लूँगी सबको मैनेज। पार्टीज करते हैं, एक पार्टी थ्रो कर देती हूँ, ऑल विल बी सेटिस्फाइड, एक मज़ा आएगा। मैकडी में जाते हैं, डोमिनोज में जाते हैं, मस्ती करते हैं, ओके। तो अदिति ने क्या किया, ये जो थ्री थाउजेंड रुपीज़ था गाइस, ये जो तीन हज़ार रुपये है, इस ये तीन हज़ार रुपये को अदिति ने प्लानिंग किया। अदिति ने प्लानिंग किया कि सबसे पहले तो एक कैब बुक करनी पड़ेगी, बिकॉज कहीं बाहर भी जाना है तो ऑब्वियसली एक कैब बुक करना पड़ेगा, ठीक है, उसका पेट्रोल वगैरह का खर्चा रहेगा कुछ, हम लोग यहाँ घूमने जाने वाले ऐसा करने वाले हैं, ठीक है, उसकी मान लो फाइव हंड्रेड रुपीज़ उसके कैब में जाते हैं, ठीक है, आने जाने सब मिला के फ्रेंड्स लोगों को कलेक्ट करते हुए पार्टी करने जाने के लिए, ठीक है, डोमिनोज जाना है और इस मैकडी जाना है। फिर अदिति बोलती है कि शॉपिंग करनी है, फिर अदिति बोलती है कि बर्थडे गिफ्ट्स वगैरह देना है, ठीक है, फिर अदिति बोलती है कि पार्टी थ्रो करनी है। अब अदिति को ध्यान में आ रहा है कि शॉपिंग किया तो ही पंद्रह सौ रुपये लग गए, या चलो यार कॉम्प्रोमाइज़ भी किया ना तो भी हज़ार रुपये तो लग ही गए, पंद्रह सौ रुपये तो यही हो गए, अब पार्टी में ही पंद्रह सौ रुपये लग जाएंगे। अदिति ने बोला यार ये भी कैंसिल कर दे, अभी आज सिर्फ इतना ही करती हूँ, बर्थडे गिफ्ट फिर कभी दे दूंगी, पार्टी थ्रो कर रही हूँ ना अच्छी खासी, डोमिनोज में जा रहे हो तो ऑब्वियसली इतना तो लगने ही वाला है, येस और नो, ठीक है, डोमिनोज जा रहे हो, मैकडी जा रहे हो तो इतना तो लगने ही वाला है, येस और नो। सबने अगर बर्गर भी लिया तो भी इतना लगने ही वाला है, ठीक है, ओके। तो उसके टेन फ्रेंड्स हैं, दस फ्रेंड्स हैं उसके, सबने वो मैकवेजी का बर्गर ऑर्डर किया है, हंड्रेड रुपीज़ अराउंड हो गया, तो करीबन लगभग अच्छा खासा हज़ार बारह सौ रुपये का इधर बिल आ गया with G S T, inclusive of G S T, okay done. अब मुझे एक बात बताओ, ये जो तीन हज़ार रुपये है, ये जो तीन, अ, हज़ार रुपये है, इसका अदिति ने यूटिलाइजेशन कैसे किया, कैसे खर्चा किया? ये तीन हज़ार रुपये को अदिति ने कैसे यूटिलाइज किया?
अदिति के एंगल से, हाँ, मम्मा उसके मॉम डैड के एंगल से देखोगे तो पैसे वेस्ट किए और कुछ नहीं, लेकिन अदिति के एंगल से क्या किया, जिस चीज से अदिति को मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन मिलता था अदिति ने वही चीजें की है, यस और नो। जिन चीजों से, ठीक है, अदिति को मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन मिलता था, या उसको मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन मिल रहा है मूवी वगैरह देखने में, मूवी जाने में, तो वो मूवी जाएगी, वो पैसा वैसे ही खर्चा करेगी जिससे उसको मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन मिलेगा। डन, ये पार्ट क्लियर हो रहा है एवरी वन ऑफ यू, ये पार्ट क्लियर हुआ? ओके, अगर ये पार्ट क्लियर हुआ तो मुझे एक बात बताओ ना, ये थ्री थाउजेंड क्या थे आपके? अब एक बार ना आप आपके इकोनॉमिक्स की लाइन पढ़ो, अब एक बार लाइन पढ़ो। इकोनॉमिक्स डील्स विथ हाउ, किस तरह से ह्यूमन बींग्स, कि किस तरह से ह्यूमन बींग्स सेटिस्फाई करते हैं, हाउ ह्यूमन बींग्स मतलब अदिति सेटिस्फाई करती है अपने अनलिमिटेड वांट्स को अपने लिमिटेड रिसोर्सेज से। मैम यहाँ पे ये अनलिमिटेड वांट तो समझा क्योंकि अदिति की बहुत सारी वांट थी, लेकिन ये लिमिटेड रिसोर्सेज मतलब, अरे बाबा ये जो तीन हजार रुपए है ना वो रिसोर्सेज है, मतलब रिसोर्सेज मतलब रुपया। अरे ऐसा कभी कहा, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। थोड़ा सा मुझे टाइम दो, मैं आपको रिसोर्सेज वर्ड को भी अच्छी तरह से एक्सप्लेन करती हूँ कि ये रिसोर्सेज वर्ड क्या होता है, ठीक है। It depends upon the person to person, it depends upon the company to company, it depends upon the firm to firm, it depends upon the, you know, the type of product you are engaged in, you are involved in. Done everyone. अभी अदिति के लिए तो तीन हजार रुपए तो भाई रिसोर्सेज है, ठीक है। ये तीन हजार रुपए को अदिति ने कैसे यूटिलाइज किया कि वो अपनी अनलिमिटेड वांट्स को लिमिटेड रिसोर्सेज से सेटिस्फाई कर सके। दिस इज इकोनॉमिक्स, ये इकोनॉमिक्स है। अब आपको एक बात पता है, आपकी मम्मा भी वही करती है। आपकी मम्मा अभी क्या करती है, एक तो रिलायंस जियो, रिलायंस जियो बोल रही हूँ मैं, सॉरी, ये जो जियो मार्ट है, जियो मार्ट, वहाँ पे प्राइसेस कंपेयर करती है, डी मार्ट में प्राइसेस कंपेयर करते हैं, फ्लिपकार्ट पे प्राइसेस कंपेयर करते हैं, और फिर वो अगर कुछ भी उनको किराना का सामान ऑनलाइन ऑर्डर करना होता है तो उस अकॉर्डिंगली वो ऑर्डर करते हैं। मतलब अगर आपके मम्मा को डैडी ने दस हज़ार रुपये दिए हैं तो वो दस हज़ार रुपये में मम्मा ये देखती है कि अगर ड्राई फ्रूट्स मंगाना है तो यार जियो मार्ट में थोड़े ऑफर चल रहे हैं अभी, ठीक है, ऑयल वगैरह यहाँ पे सस्ता मिलता है, ड्राई फ्रूट्स यहाँ सस्ते मिलते हैं, फ्लिपकार्ट से जो चीज़ें सस्ती मिलती है वो फ्लिपकार्ट से लेने का, डी मार्ट से जो चीज़ें सस्ती मिलती है वो वो डी मार्ट से लेना। मतलब अल्टीमेटली प्राइसेस कंपेयर करना, अपने पास में जितना पैसा है उसको मैक्सिमम अपनी अनलिमिटेड वांट्स को लिमिटेड रिसोर्सेज से सेटिस्फाई करना। समझ में आ रहा है? आपकी मम्मा को भी इकोनॉमिक्स मालूम है, बस उनको पता नहीं है कि वो इकोनॉमिक्स कर रहे, कर रहे थे, इकोनॉमिक्स का यूज़ कर रहे थे। अदिति को भी इकोनॉमिक्स का यूज़ करना मालूम है, इसलिए तो बोलते हैं कि economics is a day to day life, economics is use in our day to day life. अपने डे टू डे लाइफ में इकोनॉमिक्स का बहुत बहुत ज़्यादा यूज़ है, ठीक है। समझ में आ रहा है आपको? यहाँ तक clear every one of you, every one of you यहाँ तक क्लियर?
<laughs> मैम मेरी माँ सब कंपेयर करके रमेश भैया से बार्गेन करके परचेस करती है हर बार। <laughs> एक्चुअली सही है। अरे आपको पता है क्या, ये अपनी मम्मियाँ ऐसी ही हैं, मेरी भी मम्मा ऐसी ही हैं, ठीक है, मेरी मम्मा, मेरी मदर इन लॉ, हर कोई ऐसे ही है। वो जियो में प्राइसेस देखेंगे और फिर जो उनके पास के किराना शॉप है ना, वो वहाँ पे जाके बार्गेन करेंगे। अरे गाइस अल्टीमेट होता है, आपने पता है क्या, बार्गेनिंग पावर लेडीज में तो पूछना ही नहीं पड़ता है, ठीक है। <laughs> क्लियर हुआ कंसेप्ट? अब बोलो मेरे साथ साथ इकोनॉमिक्स क्या है? पहला पॉइंट बोलो जल्दी से। Economics, it deals with the economic aspect of human behaviour. Done. Second point, second point, it deals with how human beings, how human beings satisfy their unlimited wants with limited resources. Done. Clear? मेरे साथ साथ लर्न करने की कोशिश करना, मजा आएगा, ठीक है। आपको इकोनॉमिक्स ऐसे पेजेस से पलटने रहेंगे और कुछ नहीं रहेगा आपके लिए, ठीक है। Now means मतलब रिसोर्सेज मतलब ही मींस। मैम मींस मतलब अब रिसोर्स मतलब मींस, मींस मतलब क्या फिर? मींस मतलब जरिया, मींस मतलब क्या? जरिया। ये तीन हजार रुपए, ये तीन हजार रुपए अदिति के लिए जरिया था जिससे वो अपनी, अ, जो अनलिमिटेड वांट्स है उसको सेटिस्फाई कर सके। तीन हजार रुपए क्या था? रिसोर्स था, वो जरिया था जिससे वो अपनी अनलिमिटेड वांट्स को सेटिस्फाई कर सके। क्लियर? तो मीन्स क्या होते हैं? लिमिटेड। रिसोर्सेज क्या होते हैं? Limited. Done. Means have alternative uses. ये हर एक जो मीन्स है ना, इसका ऑल्टरनेटिव यूजेस भी है। मैडम मतलब, अरे बाबा मतलब ये जो तीन हजार रुपए में अदिति ने कैसे किया कि उसको बर्थडे पार्टी भी देनी थी, उसको, अ, you know birthday gift भी देना था, उसको शॉपिंग भी करनी थी, उसको पार्टी भी करनी थी, उसको कैब से भी जाना था, बहुत सारी डिमांड थी अदिति की, ठीक है। तो अदिति ने कैसे किया, दो तीन ऑप्शंस उसने कैंसिल कर दिए। तो ये जो मीन्स है उससे आप, ये जो मीन्स है मतलब ये जो तीन हजार रुपए है, ये जो रिसोर्सेज है, means and resources are one in the same thing, इसलिए मैंने ब्रैकेट में लिख कर दिया, इसलिए मैंने यहाँ पे आपको ब्रैकेट में लिख के दिया, दिख रहा है अभी? डन। तो means three thousand, resources three thousand only, ठीक है, दोनों एक ही बात है, ओके। तो अब ये तीन हजार थे अदिति, या तो, या तो अदिति क्या कर ले, शॉपिंग कर ले, ये तीन हजार से अदिति या तो किसी, अ, फ्रेंड्स के साथ बर्थडे पार्टी कर ले, या तो अदिति किसी को बर्थडे गिफ्ट दे दे, या तो वो अपने, अ, अपने लिए कुछ बुक्स ले ले, नॉवेल्स वगैरह ले ले, ठीक है, नॉवेल्स वगैरह खरीद ले, समझ रहे हैं एवरीवन। तो this means have alternative uses, ये तो हमें ऑब्वियसली पता है कि हर एक पैसे का दूसरा ऑल्टरनेटिव यूज होता ही है, ये कर लो या तो ये खरीद लो, ये नहीं तो ये, हम हमेशा कंफ्यूज रहते हैं ये खरीदे या ये खरीदे, यस और नो, है ना, क्लियर एवरीवन। अब, अब बात आती है अब ऑल्टरनेटिव यूजेस थे, कंफ्यूजन हो रहा था, तो आपको क्या करना पड़ा अदिति? आपको चॉइसेस लेने पड़े, आपको डिसीजंस लेने पड़े, आपको प्रॉपर मैनेजमेंट करना पड़ा चीज़ों का। यस और नो? तुम्हारे हाथ में जितने पैसे थे आपको उसको प्रॉपर मैनेजमेंट करना पड़ा। यस और नो? तो इसे ही क्या बोलते हैं? इकोनॉमिक्स। क्यों? क्योंकि household management of resources, household management of resources. Ma'am लेकिन ये तो मेरा ही है ना, तो भी आपका तो है, आप भी तो इकोनॉमिक्स का ही यूज कर रहे हो। यस और नो? पूरे इंडिया लेवल, अब ठीक उसी तरह से पूरे इंडिया लेवल के लिए इकोनॉमिक्स क्या हो जाएगा? ये तो आपका इकोनॉमिक्स था, ठीक है, प्रॉपर मैनेजमेंट करना आपके ये तीन हज़ार रुपये को आपने यहाँ पे इकोनॉमिक्स का यूज़ किया, यहाँ पे आपकी मम्मा ने दस हज़ार रुपये का प्रॉपर यूज़ करके इकोनॉमिक्स का यूज़ किया, और यहाँ पे पूरे इंडिया लेवल में जितने भी रिसोर्सेज है उसका अच्छी तरह से मैनेजमेंट करना। समझ में आया? Every one of you done. तो guys, economics means it is derived from your Greek word economia, which means household management of resources. It deals with, it deals with economic aspect of human behavior. It deals with how human beings satisfy their unlimited want with their limited means. अच्छा, मीन्स की बात आ गई है, रिसोर्सेज जो है वो कैसे लिमिटेड है, आपकी जो वांट्स कैसी वो अनलिमिटेड है, और ये जो रिसोर्सेज है इनके ऑल्टरनेटिव यूजेस भी है। ये तीन पॉइंट्स क्लियर हुए क्या? ये सारे जो पॉइंट्स है ना जो मैं आपको अभी आज रटवा रही हूँ, एक तरह से रटवा ही रही हूँ ना, और क्या कर रही हूँ आपको, लर्न भी करवा रही हूँ, समझा भी रही हूँ, रटवा भी रही हूँ, सारी चीज़ें एक साथ हो रही है अपने Lectures में। ये आपके एक इकोनॉमिस्ट है, उनमें यही पॉइंट्स है और आपको वो इकोनॉमिक्स की डेफिनेशन एकदम तोड़ जाने वाली है, बहुत मस्त तरह से होने वाली है आपको, ठीक है। ओके चलो, अब मुझे एक बात बताओ कि क्या सिर्फ पैसा ही रिसोर्स होता है? क्या मनी रिसोर्स है? पहले तो ये बता दो, मनी रिसोर्स है? हाँ जी मैडम, या देखो इस तरह से मस्त तरह से होटल में जाके खाना खा लो, आज तो फास्ट है, आज तो खा नहीं सकते, बट अगर इस तरह से ये ना आपने पनीर की सब्जी ऑर्डर किया, छोले भटूरे ऑर्डर किया, ठीक है, नान ऑर्डर किया, या फिर आप इस मनी से मोबाइल फ़ोन खरीद लो, या फिर आप इस मनी से कार वगैरह खरीद लो, योर ड्रीम कार, ठीक है, ऑडी खरीद लो, या फिर पार्टी कर लो, या फिर घर खरीद लो। क्या इस मनी के ऑल्टरनेटिव यूजेस है? वेदर इट इज रिसोर्स, क्या फिर आप इससे अपनी अनलिमिटेड वांट्स को सेटिस्फाई कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हो, यस और नो? या ये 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 डन। ओके नाउ अब मुझे बताना, क्या टाइम रिसोर्स है? क्या टाइम रिसोर्स है? क्या आप इस टाइम में टाइम का क्या आप बेहतरीन तरह से यूज़ कर सकते हो? या तो जॉब कर लो, ठीक है, पैसे कमा लो, ठीक है, भागदौड़ करो, थोड़े पैसे कमाओ, ओके, या घर में बैठो मूवीज़ देख लो, या बुक्स पढ़ लो, बोर हो गए तो मोबाइल देख लो, बोर हो गए तो सो जाओ, उठ के गेम खेल लो। Tell me guys, whether time is a resource. Resource होने के लिए अपने पास क्या है? रिसोर्स के रिसोर्सेज लिमिटेड होने चाहिए। क्या टाइम लिमिटेड है? बिल्कुल मैडम, सिर्फ चौबीस ही घंटे होते हैं। ओके, क्या जो आपके पास रिसोर्स है उसके ऑल्टरनेटिव यूजेस है? बिल्कुल मैडम, ऑल्टरनेटिव यूजेस भी है।
समझ में आ रहा है? क्या रिसोर्स लिमिटेड है? क्या टाइम लिमिटेड है? टेल मी गाइस, क्या ये टाइम के ऑल्टरनेटिव यूजेस है? देखो ना इतने सारे यूजेस है, 1 2 3 4 5 6, जो चाहिए वो करो, या कुकिंग करो। यस और नो? डन। समझ में आया? Time is also a resource, सिर्फ मनी नहीं रे बाबा, टाइम भी रिसोर्स है। समझ में आया एवरीवन? यस, ओके। अब मुझे बताना, अगर मैं अब आपको एक सम अप करूँ कि रिसोर्स क्या क्या होता है, तो मुझे एक बात बताओ, अगर कोई लकड़हारा है, ठीक है, मतलब कोई वुड कारपेंटर है, क्या उसके पास जो लकड़ियाँ हैं वो उसके लिए रिसोर्स है? क्या वो रिसोर्स लिमिटेड है? लकड़ियाँ लिमिटेड है? क्या वो लकड़ियों के ऑल्टरनेटिव यूजेस है? बहुत अच्छी तरह से समझेगा अभी आपको, समझ में आया? यस मैम, लकड़ियाँ लिमिटेड है, लकड़ियों के ऑल्टरनेटिव यूजेस है। वो उस लकड़ी से या तो अलमीरा बना लो, या तो बेड बना लो, या तो ऑफिस का स्टडी टेबल बना लो आप आपका, या फिर you know एक कबर्ड बना लो, वट एवर यार, शू रैक बना लो। समझ में आ रहा है? यस और नो? गेटिंग? तो मुझे अब एक बात बताओ, मनी रिसोर्स है, अग्रीड और नॉट? लैंड, जमीन, लैंड, लैंड लिमिटेड है, ऑल्टरनेटिव यूजेस है, या तो घर बना लो, या तो कंपनी खड़ी कर ले, या तो फैक्ट्री खड़ी कर ले, या तो प्रोडक्शन कर लो, या तो वहाँ पे शॉप लगाओ, सेल कर लो। यस और नो? या तो एग्रीकल्चर के लिए यूज कर लो। लिमिटेड है प्लस ऑल्टरनेटिव यूजेस है। लाइव स्टॉक्स लिमिटेड है, ऑल्टरनेटिव यूजेस है, लिमिटेड है, पहला पॉइंट यस है। लाइव स्टॉक, लाइव स्टॉक मतलब वो गाय, बैल, भेड़, बकरी, ये सब जो होते हैं ना, लाइव स्टॉक, जो जिंदा रहने वाले जानवर है जिन्हें हम पालते हैं। समझ में आ रहा है? Okay, live stocks, live, live stocks, क्या ये लिमिटेड है? क्या इनके रिसोर्सेज, क्या इनके ऑल्टरनेटिव यूजेस? अरे ऑब्वियसली ऑल्टरनेटिव यूजेस पूछा तो या तो काट के खाओ, या तो फिर you know आप उनकी पूजा करो, जैसे गाय है तो होता है यार, उनकी भी ट्रेनिंग्स वगैरह होती है, ये आपको पता है, ठीक है, आपको समझ में आ रहा है। या रिसोर्स लिमिटेड है या ऑल्टरनेटिव यूजेस है, दोनों कंडीशन फुलफिल और नॉट लाइव स्टॉक्स के लिए। Livestock guys third number fulfil, done, okay. मुझे एक बात बताना, जो गोल्ड, जो ज्वेलरी शॉप वाला है, जो ज्वेलर्स है, ज्वेलर्स, पीएनजी ज्वेलर्स, क्या उनके लिए जो गोल्ड की ज्वेलरी है वो लिमिटेड है? उनके पास जो गोल्ड है, गोल्ड जिससे वो ज्वेलरी बनाते हैं, उनके पास जो रिसोर्सेज है, ठीक है, मान लो उनके पास इस तरह से ना सोने का ये है, क्या बोल रहे हैं, बिस्किट्स वगैरह है, ठीक है, गोल्ड की जो बिस्किट्स वगैरह है, गोल्ड है, ठीक है, इन एनी रॉ फॉर्म, तो क्या वो रिसोर्स है?
क्या वो रिसोर्स है, क्या वो लिमिटेड है, क्या उसके ऑल्टरनेटिव यूजेस है? हाँ जी मैडम है। या तो उसकी बैंगल्स बना लो, या उसके लिए रिंग बना लो, या फिर उसके लिए नेकलेस बना लो, और एल्स इयरिंग बना लो, whatever. Getting me? Time obviously resource है। वुड, अरे बाबा वो वुड कारपेंटर के लिए वुड रिसोर्स था। कैपिटल, कैपिटल अगर अकाउंट्स में आपने पढ़ा है तो कैपिटल क्या है? It is the amount invested by the owner into the business, amount invested by owner into its business. तो कैपिटल भी लिमिटेड है। अरे बाबा मुझे मेरे बिजनेस में कितना पैसा लगाना है, कैपिटल पाँच लाख रुपए ही है मेरे पास में, ये पाँच लाख रुपए ही है, लिमिटेड है पहली बात, first condition fulfil. Second condition, इसके ऑल्टरनेटिव यूजेस है, हाँ जी मैडम है, या तो मशीन खरीद लो, या तो लेबर्स को सैलरी वगैरह दे दो, या तो रॉ मटेरियल्स खरीदो, या तो ऑफिस का रेंट भरो, या तो इलेक्ट्रिसिटी करो, या फिर कुछ, अ, नया का नया इंड-, कुछ खरीद लो, कोई कंपनी खरीद लो। यस और नो? कैपिटल लिमिटेड, क्या उस कैपिटल के ऑल्टरनेटिव यूजेस है? समझ में आया? कैपिटल समझा गाइस? एवरीवन टेल मी, अच्छी तरह से समझ रहा आपको सारी चीज़ें। लेबर्स, मैम यार अब ये लेबर कहाँ से आया रिसोर्स में? अरे क्यों नहीं यार, लेबर रिसोर्स नहीं है क्या? मुझे बताओ, वो लेबर अगर कौन सी फैक्ट्री, जैसे मान लो आपके पास में तीन फैक्ट्री है, factory one, factory one, factory two, factory three, ठीक है। ये लेबर जो है ना फैक्ट्री वन में खाली बैठा रहता है, उसका वहाँ पे कुछ काम नहीं है, ठीक है। फैक्ट्री टू में बहुत काम है, बहुत काम है, और फैक्ट्री थ्री में भी बहुत काम है। तो मुझे बताओ ना, लेबर को तुम कहाँ यूज करोगे? लेबर लिमिटेड है, क्या इसके ऑल्टरनेटिव यूजेस है? लेबर से आप बाहर के मार्केटिंग वर्क करवा लो, रॉ मटेरियल को परचेज करवा लो, या गुड्स का प्रोडक्शन करवा लो, या गुड्स का डिस्ट्रीब्यूशन करवा लो। समझ में आया क्या? Every one of you concept समझा? एवरी वन, कुछ भी चीज़ें रट्टा मारने की जरूरत नहीं। अब लाइफ टाइम ये चीज़ें क्लियर रहेगी कि रिसोर्स क्या होता है, और हर एक कंपनी के लिए, हर एक फर्म के लिए, हर एक मैन्युफैक्चरर के लिए जो भी उसका रिसोर्स है ना वो लिमिटेड रहता है। जैसे madam for example, for example, hmm, कोई भी चीज़ ले लो यार, जैसे वो जो एक भाजी मार्केट वाले ले लो, ठीक है, एक सब्जी वाला ले लो, उस सब्जी वाले के लिए जो उसकी सब्जियां हैं वो उसका रिसोर्स है, ठीक है, जो उसके पास में जो पैसे है वो उसका रिसोर्स है। गेटिंग मी? कोई भी, कोई भी, कोई किराना शॉप वाला ले लो, रिसोर्स है, समझ में आ रहा है। उसके रॉ मटेरियल जो होते हैं वो उसके लिए रिसोर्स रहता है। मैडम रॉ मटेरियल रिसोर्स कैसे होता है? अरे बाबा ये रॉ मटेरियल से तुम कुछ भी बना सकते हो ना। अगर मान लो कॉटन है, ये अच्छे से समझेगा आपको, कॉटन है, ठीक है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए कॉटन रिसोर्स है। ये कॉटन से या तो शर्ट बना लो या कुर्ताज बना लो, बॉयज़ के लिए जो कुर्ताज है, ये कुर्तियाँ बना लो लड़कियों के लिए, या कोई टॉप बना लो गर्ल्स की। समझ में आ रहा है?
एवरीवन डन। तो गाइस रिसोर्स सिर्फ पैसा नहीं है इकोनॉमिक्स में, हर एक चीज़ जो लिमिटेड है, हर एक चीज़ जिसके ऑल्टरनेटिव यूजेस है, वो सारी चीज़ें रिसोर्स में आती है। वेदर आई एम कम्युनिकेबल, क्या आपको सारी चीज़ें समझ में आई, अच्छी तरह से समझ में आई? यस। इसी ये जो Lectures है ना, यही Lectures मतलब I am forming base of your further studies. आपके फर्दर स्टडीज़ का आज बेस फॉर्म होते जा रहा है। ये Lectures से यहीं से ही आपको मतलब इतने बेसिक लेवल से ही सीए में पढ़ाया जाता है, इतने बेसिक लेवल से ही आपको सीएस में पढ़ाया जा रहा है, जो हम आज इलेवेंथ स्टैंडर्ड से ही कर रहे हैं। Because obviously you have come up with your professional faculties, ठीक है, आपको नॉर्मल फैकल्टी से पढ़ ही नहीं रहे हो, आपको बीकॉम एमकॉम वाले से पढ़ ही नहीं रहे हो, समझ में आ रहा है एवरीवन। तो आपको पढ़ाया भी उतने डीपर लेवल से जा रहा है। डन एवरीवन, फटाफट से बता दो रिसोर्स समझ में आया आपको, अच्छी तरह से समझा? कोई भी चीज़ जो लिमिटेड है, कोई भी चीज़ जिसके ऑल्टरनेटिव यूजेस है। डन एवरीवन, ओके। अब ये देखो ऊपर चलो, आपको मैंने ये जो रिसोर्स वर्ड है ना, इसके भी मस्त तरह से टुकड़े टुकड़े कर डाले, ठीक है, एकदम तोड़ तोड़ के चीज़ें समझा दी, ठीक है। अब आप बोलोगे मैडम हमें सब समझ गया, लेकिन ये एक चीज़ सही नहीं समझा, economic aspect of human behaviour. ये आपने एग्जाम्पल बहुत अच्छा दिया था मैम, अदिति का दिया था, अब हमारी मम्मा का दिया था कि अनलिमिटेड वांट्स को लिमिटेड, अ, मीन से, लिमिटेड रिसोर्सेज से कैसे सेटिस्फाई करना। जो मीन्स होते हैं वो लिमिटेड होते हैं, जो, अ, मीन्स होते हैं उनके ऑल्टरनेटिव यूजेस होते हैं, ये भी समझ में आ गया। मैम चॉइसेस लेनी पड़ेगी, बाद में प्रॉपर मैनेजमेंट करना पड़ेगा, वहीं से आता है इकोनॉमिक्स, मतलब house hold management of resources, ये भी समझ में आ गया। बस आप एक बार ये बता दो, ये लाइन एक बार समझा दो। बिल्कुल, economic is the study of economic aspect of human behaviour. अब देखो एक एग्जाम्पल देती हूँ मैं आपको। कई बार आप ये चीजें देखते हो, कंपनी कई बार ना ऐसे क्लियरेंस सेल लगाती है, 80% सेल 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 सेल, ठीक है, 80% डिस्काउंट, फ्लैट 80% ऑफ सेल, बिग बिलियन डेज, 2 अक्टूबर से 6 अक्टूबर तक का बिग बिलियन डेज, ठीक है, buy one pizza get one free. Guys ये क्या है? इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे दिखते हैं, जैसे कि अभी ममाज अर्थ पे बहुत सारा, अभी रियल लाइफ ही बता रही हूँ, ठीक है, उसका जो प्रोडक्ट है वो बहुत ज़्यादा यू नो जब से हमारे इस, इसने ये किया है, सारा अली खान ने एडवर्टीजमेंट किया है, तो ममाज अर्थ का बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट बिक रहा है, ठीक है, इट्स इन ह्यूज डिमांड। तो वो लोग कई बार ऐसा करते हैं कि अगर आप 2 खरीदोगे ना तो आपको 3 चीज़ें फ्री मिलेगी, okay, buy 2 get 3 free या, अ, बाय 3 गेट 2 फ्री, इस तरह से उनके ऑफर्स चलते हैं। गाइस एग्जैक्टली क्या है वो चीज़ें आपको पता है? कंपनीज क्या कर रही है इस तरह के ऑफर्स देके?
वो डिमांड क्रिएट कर रही है। क्या क्रिएट कर रही है गाइस? डिमांड क्रिएट कर रही है। उसके गुड्स की डिमांड नहीं थी। मामाअर्थ के प्रोडक्ट की डिमांड जब शांत हो जाती है ना, जब स्टेबल हो जाता है और उसको डिमांड बढ़ानी होती है, उसको चाहिए होता है कि लोग खरीदे, तब वो क्या लेकर आते हैं, इस तरह के ऑफर्स लेके आते हैं, डिमांड क्रिएट करते हैं ऑफर्स लाके। ये समझ में आया? क्या करते हैं वो लोग? वो लोग डिमांड क्रिएट करते हैं इस तरह के ऑफर्स लाके। क्या हो जाएगा इससे? आप ज़्यादा से ज़्यादा गुड्स की क्या करोगे, डिमांड करोगे। हर एक जगह एडवर्टीजमेंट, हर एक जगह ad, you know social media पे ऐड, फेसबुक पे ऐड, इसमें क्या बोलते हैं अपने टेलीविजन चैनल पे ऐड, हर एक जगह ऐड चलेगा। क्या हो जाएगा? You will automatically gets attracted towards it. आपको ऐसा लगेगा यार एक बार तो यूज़ तो करके देखे, वो मामाअर्थ का उपटन फेस वॉश बहुत अच्छा है, एक बार यूज़ तो करके देखते हैं, एक बार यूज़ तो करके देखते हैं यार, चल ना मुझे मेरी फ्रेंड को गिफ्ट देना था, चल मैं यही क्यों ना दे दूँ, बहुत ज़्यादा ऐड चल रहा है, वो भी खुश हो जाएगी। समझ रहे हो? ओके, क्या हुआ गाइस, डिमांड क्रिएट किया, क्या हो जाएगा इससे? गुड्स, जो भी उनके गुड्स है, ठीक है, उसका क्या हो जाएगा, सेल ज़्यादा, सेल इंक्रीज हो जाएगा। सेल इंक्रीज हो जाएगा तो क्या हो जाएगा गाइस, प्रॉफिट इंक्रीज होगा, प्रॉफिट इंक्रीज होगा, यस और नो। कंपनी का जब प्रॉफिट इंक्रीज होगा, कंपनी खुद कंपनी ज़्यादा कमाएगी, तो उसका एक, एक कंसेप्ट अभी सुनो, ठीक है, यहाँ पे एक चीज़ और बताती हूँ मैं आपको, छोटा सा बहुत शॉर्ट में बताऊंगी मैं आप यहाँ पे आपको। नेशनल इनकम, नेशनल इनकम मतलब पूरे नेशन की इनकम। अगर तुम कमाओगे, तुम कमाओगे, मैं कमाऊंगी, सारे लोग अगर कमाएंगे इंडिया में, तो इंडिया के इकोनॉमी में पैसा ज़्यादा रहेगा, इंडिया के इकोनॉमी का ग्रोथ ज़्यादा होगा। ये बात समझ में आ रही है क्या? अगर इंडिया की इकोनॉमी में ये जो पैसा है ये ज़्यादा रहेगा तो क्या कहना है से कि इंडिया का इकोनॉमी का ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ज़्यादा रहेगा। मैम कैसे? अरे बाबा, मान लो आपके पास में बहुत पैसा है, ऑब्वियसली आप कुछ बिजनेस करोगे, आप बिजनेस करोगे, ये लो आपने बिजनेस किया, ये बिजनेस करोगे, आपकी कंपनी बिजनेस करी, आपकी कंपनी बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमा रही है, आप और लोगों को, ये लोगों को जॉब पे रखोगे, जॉब पे रखोगे, इनको सैलरी दोगे, ये लोग कुछ अपना छोटा बिजनेस करेंगे या फिर ये अपना घर चलाएंगे या ये किसी को पढ़ाएंगे घर में, उनका भी इकोनॉमी का ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ज़्यादा हो रहा है। समझ में आ रहा है क्या? ये कहीं से गुड्स, कोई शॉप से इन्होंने गुड्स खरीदा, इनको पैसे दिया, ये शॉप वाले को हेल्प हो रही है, ये शॉप जहाँ से माल लेकर आता है, मतलब ये जहाँ से रॉ मटेरियल खरीद के लाता है, उसके पास में पैसा जाएगा, उसके पास तक पैसा आ रहा है। समझ में आ रहा है क्या एवरीवन?
समझ में आ रहा है क्योंकि जब कंपनी के पास में पैसा आता है तो किस तरह से पूरे चेन सिस्टम है, पूरे इकोनॉमी के पास में पैसा जाता है। ये तुम्हारे एम्प्लॉयज से लेके, ये शॉप वाले से लेके, ये स्कूल कॉलेजेस से लेके, स्कूल कॉलेजेस के टीचर्स से लेके, ये, अ, जब मान लो ये बिजनेस कर रहा है या ठीक है, या ये कहीं से गुड्स खरीद रहा है, तो, अ, जो बंदा है, ठीक है, जो शॉपकीपर है उसके पास में पैसा जा रहा है, वो शॉपकीपर ने जहाँ से माल खरीदा उसके पास में पैसा जा रहा है। समझ में आ रहा है? Everyone getting it? तो क्या हो रहा है गाइस, क्या हो रहा है इकोनॉमी में? क्या हो गया, मनी का फ्लो इंक्रीज हो जाता है। एक के पास में प्रॉफिट हुआ, इकोनॉमी में मनी फ्लो इंक्रीज हो जाएगा, इंडिया का इनकम, इंडिया का इनकम इंक्रीज हो जाएगा, इंडिया का, मैं शॉर्ट में क्या ऐसा बोल दूं कि इंडिया का नेशनल इनकम इंक्रीज हो जाएगा, इंडिया का ग्रोथ एंड डेवलपमेंट होगा, जी एन डी होगा, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट होगा, इंडिया का जीडीपी इंक्रीज होगा। जीडीपी क्या होता है मैडम? अरे बाबा ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट या जीडीपी समझ लो, या फिर अभी इसको ब्रैकेट में लिख लो नेशनल इनकम। मेरे को बताओ क्या तुम्हारा इंडिया कहीं जाएगा क्या? अम, तुम्हारा इंडिया जाता है अमेरिका के पास में काम करने के लिए, जॉब करता है क्या तुम्हारा इंडिया, कि तुम जाते हो जॉब करते हो? टेल मी दिस. हम जाते हैं जॉब करते हैं। तो जब हमारे हाथों में पैसा आता है ना, जब हमारे हाथों में, हमारे हाथों में, हमारे हाथों में जब पैसा आता है ना, जब हमारे हाथों में पैसा आया तब बोलेंगे कि इंडिया का ग्रोथ एंड डेवलपमेंट हुआ, तब बोलेंगे कि इंडिया का नेशनल इनकम बढ़ा, तब बोलेंगे कि इंडिया का पर कैपिटा इनकम बढ़ा। अभी ये पर कैपिटा इनकम नहीं समझेगा, ये जाने दो, बट क्या ये समझा कि इंडिया के लोगों के पास में पैसा आना मतलब इंडिया का नेशनल इनकम बढ़ा? क्या ये समझ में आया आपको अच्छी तरह से? टेल मी, ये अच्छी तरह से समझ में आया? ऑब्वियसली इंडिया थोड़ी ना जाएगा रे कहीं पे जॉब करने, इंडिया के लोग कहीं पे काम करते हैं, और जब इंडिया के लोगों के पास में ज़्यादा पैसा रहेगा तो ऑटोमेटिकली इकोनॉमी का ग्रोथ एंड डेवलपमेंट होगा, कोई भूखा नहीं रहेगा, हर किसी के पास में प्रॉपर एजुकेशन रहेगी, एजुकेशन रहेगा तो हर कोई दूसरे को एम्प्लॉयमेंट देने के बारे में सोचेगा। यस और नो? समझ में आ रहा है? डन, क्लियर द कंसेप्ट। तो नाउ अब पढ़ो ये line, economics it deals with economic aspect of human behaviour. अब ये समझो कि economic it deals with the economic aspect of human behaviour. भाई हम, हमें यही इकोनॉमिक एस्पेक्ट की स्टडी करनी है कि तुमने सेल लगाया तो क्यों निकाला, क्या फायदा हुआ, समझ में आ रहा है क्या? डन। क्योंकि तुमको तुम्हारी कंपनी का ग्रोथ चाहिए था, तुमको चाहिए था कि तुम्हारे गुड्स ज्यादा से ज्यादा बिके, तुम ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन करो, तुम ज्यादा से ज्यादा तुम्हारा you know expansion हो, बिजनेस का एक्सपेंशन हो। पहले उपटन वॉश, फिर वो ओनियन हेयर ऑयल, फिर कुछ, फिर कुछ, फिर कुछ, फिर कुछ, ठीक है।
प्रॉफिट ज़्यादा होगा, गुड ग्रोथ एंड डेवलपमेंट होगा, नेशनल इनकम बढ़ेगा। Thus economic deals with the economic aspect of human behaviour. समझ में आया आपको? अच्छी तरह से समझा। अब मुझे बता दो, क्या ऊपर के ऊपर का ये जो स्लाइड है इकोनॉमिक्स में, क्या आप ये सारी चीज़ें बिंदास लिख सकते हो? आपको कुछ भी चीज़ें रट्टा मारने की ज़रूरत है क्या? ये बताओ मुझे आप। ये लो मैं पूरा मिटाती हूँ। अब मुझे बताओ, क्या एक भी चीज़ें रट्टा मारने की ज़रूरत है क्या? कभी भी अब इकोनॉमिक्स के बारे में कुछ भी आंसर आया, ठीक है, कोई भी आंसर आया, क्या आप ये लाइन लिख कर आओगे? इंट्रोडक्शन पैराग्राफ में लिखोगे? इंट्रोडक्शन पैराग्राफ में क्या है economics? It is the study of economic aspect of human behaviour. Okay, मतलब कंपनीज ने भी क्या इकोनॉमिक एस्पेक्ट लिया, वो सारी चीज़ें, ठीक है। Economic deals with how human being satisfy the unlimited wants with limited resources. It is a means, जो रिसोर्सेज है वो लिमिटेड रहते हैं, जो रिसोर्सेज है उसके ऑल्टरनेटिव यूजेस है, जिसके कारण चॉइसेस लेना पड़ा, डिसीजन लेना पड़ा, प्रॉपर मैनेजमेंट करना पड़ा, मतलब economia household management of resources. समझ में आया? Every one of you learn हुआ आपको? यहाँ से हमने आपके फर्स्ट चैप्टर का पूरा डिटेल शुरू कर दिया, ठीक है। आपको जो एग्जाम में जो आंसर्स लिखने हैं हमने वहाँ से कंटेंट शुरू कर दिया। तो गाइज अब आपको याद करना शुरू करना है, ठीक है। एंड आई होप आपको मैंने सारी चीज़ें लर्न करवा के ही दे दी, लर्न करवा के ही दे दी, है ना। लर्न हुआ आप लोगों को? Yes, thank you, thank you dear, and happy Janmashtami to everyone. Learn हुआ? Okay, so guys will stop till here, ठीक है। इसके आगे का लेक्चर हम लोग कल कंटिन्यू करेंगे, तब तक के लिए अलविदा। Till then bye bye, take care, खुदा हाफिज। Bye bye everyone, take care, bye bye.